नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। ये वीडियो होने वाला है Sydney Thunder versus Perth Scorchers के बीच, जो खेला जाएगा BIG BASH LEAGUE का मैच। हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे pitch report, head to head records, दोनों ही टीम के बारे में डेप्थ ANALYSIS. तो यार मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो, चैनल में नहीं हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस। एंड यस, आप चाहो तो फर्स्ट मैच जो खेला जाएगा इस दिन का Pakistan second eleven ODI cup का, मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिलेगा, जाके खेल सकते हो। एक better match compare to this match, because इसमें ऑलमोस्ट सबका नॉलेज रहेगा, सेम नॉलेज रहेंगे, तो सेम नॉलेज रहेगा तो यार सेम कंपटीशन होगा, तो इससे बेटर थोड़ा हटके मैचेस में हम लोग ज़्यादा फोकस करेंगे। बट यस, आप ये मैच भी खेल सकते हो। हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि क्या इन्वेस्टमेंट होने चाहिए, कैसी टीम आप लोग मैनेज करोगे। तो वीडियो आप अंत तक देखते रहना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चाहो तो हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो सकते हो, बट यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर देना बहुत इंपॉर्टेंट है, because YouTube videos must है जो आपको ग्रैंड लीग स्मॉल लीग जिता पाएंगे। जैसे कि कुछ भाई यहाँ पे ग्रैंड लीग्स विन किया था तो, अ, शेयर किया था विनिंग्स, I hope आप भी शेयर करोगे मेरे साथ विनिंग्स, तो आप जरूर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। fantasyduniya आपको टेलीग्राम पे जाके सर्च करना पड़ेगा और डायरेक्ट लिंक मैं कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा, कहाँ पे कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ रहेगा हमारे चैनल का डायरेक्ट लिंक, और आप सर्च कर सकते हो fantasyduniya टेलीग्राम पे जाके, तो आपको ये चैनल मिलेगा। जल्दी से ज्वाइन हो जाओ after toss final team final information के लिए। वेन्यू कैनबेरा, कैनबेरा में गाइस 160 एवरेज स्कोर है, बट जो दो मैच खेला गया इस साल उसमें एक में बना था 160 के करीब और एक में बना था गाइस 125 के करीब, जो चेस कर लिया था। तो 170 के ऊपर होगा तो बहुत डिफिकल्ट होगा। इवन गाइस 160 अगर बन जाएगा ना, तभी भी मुझे लगता, लगता है कि जो चेजिंग टीम करेंगे वो एटलीस्ट 4 से 5 विकेट खो देगा गाइस, because run थोड़े कम बन रहे हैं गाइस, चेजिंग थोड़ा डिफिकल्ट है। एंड यस, स्पिनर्स जो है खास करके जो स्लो बॉलर्स भी है जो कटर यूज़ करते हैं उनको सेकेंड इनिंग्स में ज़्यादा हेल्पफुल होता है गाइस। बीच में थोड़ा बॉल रुक के फंस के आ रहे हैं, ठीक है। हेड टू हेड में क्या हुआ था, 4 थंडर ने विन किया, एक स्कॉचर ने विन किया। तो मैं डेप्थ में बताऊंगा दोनों हेड टू हेड में कहाँ मतलब क्या कंक्लूजन निकल के आते हैं, I mean कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट निकल के आ रहे दोनों हेड टू हेड जब खेलते हैं गाइस आपस में, तो वो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। पहले जो लास्ट कुछ मैचेस है, इंग्लिश दोनों मैच में फ्लॉप, मुनरो एक में 49 था, एक completely hit and miss type के प्लेयर। हाँ, जे क्लर्क, ये जे क्लर्क का बहुत रन है गाइस, अगर आप देखते हो जो वाइटलिटी ब्लास्ट है वो उठा के देखते हो, वाइटलिटी ब्लास्ट का हिस्ट्री अगर उठा के देखते हो, जो जो क्लर्क एक अच्छे बैट्समैन माने जाते हैं। मार्श सेवेंटी नाइन जीरो, टर्नर दोनों मैच में अच्छे खेले, उससे भी ज़्यादा मुझे मेरे हिसाब से जो ज़्यादा मैटर करता है ना वो होता है एक स्ट्राइक रेट। मतलब सिर्फ ऐसा नहीं कि आके मार दिया क्रिश्चियन वाला, वो वाला स्ट्राइक रेट नहीं, हाँ स्ट्राइक रेट तो मैटर करता है, जैसे कि मार्श का थोड़ा गिरा हुआ है। दूसरा गाइस टर्नर जो कनेक्ट कर रहे हैं बॉल, I think थोड़े बेटर कनेक्ट कर रहे हैं मार्श से। एंड तीसरा गाइस टर्नर बेटर स्पिन खेलते हैं मेरे हिसाब से, because ये इंडिया में भी कुछ मैचेस में अच्छे खेले थे, इनका रिवर्स स्वीप भी अच्छा होता है, तो ये थोड़े बेटर स्पिन खेलते हैं। तो मेरे हिसाब से टर्नर मेरे टीम का, अ, ज़्यादा प्रेफरेबल प्लेयर होगा, ना कि मार्श। यस, मार्श बॉलिंग ज़्यादा कर नहीं रहे फिलहाल, इंजरी से बैक हुए, आपको मालूम है आईपीएल में भी चांसेस मिला था बट इंजरी के लिए निकल गया था। तो टर्नर मैं प्रेफर करूंगा रखना। बैनक्रॉफ्ट को आप जरूर रख सकते हो, एक कंसिस्टेंट प्लेयर है बट ये बहुत नीचे बैटिंग कर रहा है, ये कभी कभार बहुत आगे टॉप ऑर्डर में खेलते गए, अब नीचे बैटिंग कर रहे हैं। हड्डी तो एक बॉलर ऑलराउंडर माने जाते हैं। टाई देखो सेकंड इनिंग्स में मैं इस बार एकदम कंप्लीटली ड्रॉप कर दूंगा, फर्स्ट इनिंग्स होगा तो मैं लूंगा। बैंडअप खेला था गाइस, लास्ट मैच नहीं खेला था बट इस बार बैक बैक किया गाइस, मतलब इस मैच में स्क्वाड में बैक किया तो आई होप ये खेल सकते हैं। रिचर्डसन एक मस्ट पिक हो जाते हैं, इनका लास्ट सीजन भी कमाल का था। फवाद अहमद एक विकेट लिया था, मैं बाद में आता हूँ, पहले आ, मतलब इनका डेप्थ ANALYSIS में। अब थंडर देख लेते हैं जो खवाजा सात सत्रह था। एलेक्स हेल्स का लास्ट सीजन में बहुत भर भर के रन था तो लास्ट मैच में ये आउट हो गया था, बट आई थिंक ये एक बेटर प्लेयर है, खास करके पेस के अगेंस्ट बहुत अच्छे खेलते हैं एलेक्स हेल्स। और Callum Ferguson 54 first match, second match में जीरो किया था, दोनों गंदा खेला था हेल्स एंड फर्गूसन ने। एलेक्स रॉस गाइस एक कंसिस्टेंट प्लेयर है जो टू डाउन बहुत अच्छा डिफरेंशियल चॉइस अब अपनी टीम में जरूर रख सकते हो। अब देखो बेन कटिंग, इनका टीम का ना Daniel Sams, Chris Green, Andrew, फिर कुक, फिर सांगा, तो बेन कटिंग को बॉलिंग कम मिल रहा है। तो ये ना आप अगर कंपेयर करोगे Ben Cutting and Alex Ross, कौन एज अ बैट्समैन बेटर है, मैं ना थोड़ा प्रेफर करूंगा एलेक्स रॉस को, इसलिए नहीं कि रॉस गाइस ज़्यादा रन किया अब तक बेन कटिंग से, नहीं ऐसा बात नहीं होता है, मैं तो एटलीस्ट इसमें ट्रस्ट नहीं करता, बट हाँ एलेक्स रॉस का लास्ट सीजन भी अच्छा था। बेन कटिंग और एज अ ऑलराउंडर पे मैं प्रेफर करूंगा, बट ये ज़्यादा बॉलिंग कर नहीं रहा है। And Ben Cutting last season में कहाँ खेला था, ये ओपन कर रहे थे लास्ट सीजन में, कुछ मैच ओपन, कुछ में वन डाउन, कुछ में टू डाउन, अब कहाँ पे खेल रहा है बहुत नीचे, तो इसलिए मैं प्रेफर करूंगा Alex Ross as a player ज़्यादा बेन कटिंग से, ठीक है। डैनियल सेम्स अगर first innings bowling must pick because ये डेथ करेंगे एंड लास्ट ओवर में नहीं हर बार एक से दो विकेट लेके जा रहे हैं, ठीक है। लास्ट मैच बैटिंग से भी अच्छा परफॉर्मेंस किया। क्रिस ग्रीन का लास्ट सीजन अच्छा नहीं था, इस सीजन ऑलरेडी तीन विकेट ले लिया। मैक एंड्रयू एंड गाइस जो है वो मैक एंड्रयू मुझे बहुत खास मुझे लगे नहीं, दोनों मैच में एक एक विकेट है। हाँ बी होल्ड तो विकी सेक्शन में शायद ना लूँ, इतना नीचे है। जोनाथन कुक ये एक लेग स्पिनर है, तनवीर संघा और एक लेग स्पिनर है, क्रिस ग्रीन एक राइट आर्म ऑफ स्पिन है, तो इनके पास भर भर के गाइस स्पिनर्स है। तो यार क्या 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 हिंट्स कर रहा हूँ मैं। हाँ गाइस सेकंड इनिंग्स बॉलिंग होगा ना तब ये जो थंडर वाला टीम है ना ये ज़्यादा मतलब थंडर स्टॉर्म करेंगे, थोड़ा ज़्यादा तहलका मचाएंगे, ऐसा मेरा मानना है। थंडर से कौन, एलेक्स हेल्स एक बहुत अच्छे चॉइस है, लास्ट सीजन कमाल के फॉर्म में थे, एक डिसेंट बैट्समैन है एंड खास करके पेस इनको बहुत पसंद है गाइस। जो इनका ऑपोजिशन प्लेयर टीम है ना वो बैंड ऑफ रिचर्डसन, तो सभी इनके पास टाई तो बड़े पेसर्स है, तो एलेक्स हेल्स एक बहुत इंपॉर्टेंट की प्लेयर हो जाएंगे इसमें। एडम मिल्नी खेलने वाले थंडर से ये स्क्वाड ने बता दिया, तो आ, शायद कौन बैठेगा, ये चांसेस है कि तनवीर संघा इस मैच में आपको बैठते हुए दिखोगे, देखो दिखेगा। एंड आ, कौन खेलेंगे, खेलेंगे गाइस हमारे एडम मिल्नी, जिनको hard hitting batting and guys bowling तो बहुत अच्छे करते हैं गाइस। इनका टी ट्वेंटी करियर नौ मैच इकतीस ओवर में दस विकेट भी है, अच्छे खासे चॉइस है, डेथ भी कर सकते हैं। एंड गाइस ये एक सौ पैंतालीस, एक सौ चालीस के ऊपर तो एक सौ चालीस के ऊपर तो आप समझ लो एडम मिल्नी हर बॉल डालने वाला है, एंड इवन एक सौ पचास भी कर सकते हैं गाइस। एडम मिल्नी बहुत अच्छे पेसर है। जे कुक लेग स्पिनर है, बाकी I don't think कि ज़्यादा चेंजेस होंगे दोनों टीम में। यस yes, uh, तो मैं चलता हूँ गाइस, जेसन बैंडफ आ सकते हैं गाइस, ऐसा मेरा मानना है, जो लास्ट मैच नहीं खेला था। अब मैं आता हूँ इनके पास जो कॉलिन मुनरो है गाइस, थोड़े हिट एंड मिस टाइप अगर देखते हो तो लास्ट कुछ इनिंग्स में एक पैंसठ, एक पचास, एक फोर्टी नाइन, बहुत सारा गाइस खराब स्कोर। तो कॉलिन मुनरो बहुत ही ज़्यादा हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है, अगर रिस्क लेना है तो इनको ड्रॉप करके ले सकते हो। जो मैं जिसके बारे में आपको बता रहा था ना, जेक क्लर्क वन डाउन खेलते, ग्यारह मैच ग्यारह इनिंग्स में तीन सौ इकहत्तर था, कहाँ पे था, कहाँ पे, वाइटलिटी ब्लास्ट में। तो ये एक बहुत अच्छे चॉइस है गाइस, आई थिंक मैं तो अपनी टीम में जेक क्लर्क को जरूर से रखूँगा। जॉस इंग्लिश का लास्ट सीजन चौदह इनिंग्स में चार सौ पाँच रन था, अभी भी फॉर्म मिला नहीं इनको, बट ये एक अच्छी चॉइस है, अब अपनी टीम में जरूर रख सकते हो। मिचेल मार्श, चलो बात करते हैं इनके बारे में। लास्ट सीजन चौदह इनिंग्स तीन सौ बिरासी रन, वन डाउन भी खेल रहा था। इस सीजन में ये टू डाउन खेल रहे हैं प्रोबेबली, ठीक है। पाँच विकेट है इनके पास लास्ट सीजन, बट इस बार बॉलिंग नहीं कर रहा है, तो इसीलिए मैं इतना कुछ देखते हुए मैं शायद मिचेल मार्श को एक आधा टीम में ड्रॉप करने का रिस्क लूँ। हाँ लेना तो पड़ेगा। तो मैं सीधा अब analysis सेक्शन में आ जाता हूँ, ठीक है। सैम्स बेटर जब डेथ बॉलिंग इनको मिलते हैं, अगर second in first innings batting हो जाता है ना, तब एक मैच जो सबसे बड़ा इशू है ना सैम से, वो है कि ये बैटिंग से लास्ट मैच में सिक्सटी फाइव रन किया था, इट्स ओके फाइन, बट ये ना ला, उसका आगे वाला सीजन और उसका आगे वाला सीजन अगर पकड़ लेते हो ना, ये बैटिंग से ज़्यादा परफॉर्मेंस दिया नहीं अब तक डैनियल सैम्स। एक मैच में अच्छा किया, ठीक है फाइन, बहुत अच्छा बैट्समैन है, बट हर मैच में ये खेले, खेलेंगे ऐसा बैट्समैन मुझे नहीं लगता। First Scorchers decent batting unit and bowling is also good Scorchers का। हाँ मेरे हिसाब से स्कॉचर्स थोड़े मुझे बेटर uh, लग रहे थे अगर देखो आप, बट हाँ थंडर का हेवी है गाइस, अगर आप देखते हो head to head record, even Thunder के पास एलेक्स हेल्स है जो अकेले मैच घुमा सकते हैं, एंड स्कॉचर्स के पास ऐसे प्लेयर्स बहुत कम है, ठीक है, जो एलेक्स हेल्स आ जाते हैं गाइस। इनका जो थंडर है ना, थंडर, चलो मैं थंडर पे के पास जाता हूँ अभी। हाँ इनका जो बॉलिंग अटैक है ना, Tanveer Sangha, Jonathan Cook and Chris Green, तो ये ना ज़्यादा मतलब स्पिन डिपेंडेंट टीम है, तो ये थोड़ी दिक्कत दे सकता है मिडिल ऑर्डर में अगर देखते हो। क्लर्क, मार्श, टर्नर, बैनक्रॉफ्ट को टर्नर खेल लेंगे, बट रेस्ट कितना खेलेंगे मुझे नहीं मालूम, तो थोड़ा बट स्कॉचर्स का जो है ना, आई थिंक स्कॉचर्स अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग लेता है तब ये टीम बेटर हो जाएगा, बिकॉज इनके पास पेसर्स है, and Thunder second innings bowling में बेटर होगा। तो ओवरऑल अगर देखते हो तो मैच ऑलमोस्ट इक्वल लेवल का होने वाला है। Jonathan Alex Hales head to head record बहुत अच्छा है, मैंने हेड टू हेड बताया नहीं तो मुझे माफ़ करना, मैं फिलहाल बता देता हूँ आपको। तो ये रहा हेड टू हेड में, देखो Scorchers 99 for 4, last head to head जो 97 किया था थंडर डीएलएस से विन किया था, इंग्लिश का अठारह था, बैनक्रॉफ्ट का पैंतीस, झाई रिचर्डसन एंड फवाद अहमद अच्छे खेले थे। इधर से खवाजा हेल्स देखते जाना, हाँ फोर्टी सेवन, कुक एक विकेट, सैम्स का एक विकेट था। उसका आगे वाला में जहाँ पे थंडर 153 किया था, स्कॉचर्स फिर से चेस कर लिया, खवाजा ग्यारह था, हेल्स पचासी था, इंग्लिश 58, मार्श फवाद का एक विकेट ईच। फिर स्कॉचर्स एंड थंडर जहाँ पे मिचेल मार्श 31, बैंड ऑफ एंड टाई का एक विकेट था, फर्गूसन 113, मैकेनरी एंड एक विकेट। उसका आगे ना बहुत ज़्यादा चेंजेस हो चुका बिकॉज तब शेन वाटसन एंड बहुत सारे प्लेयर्स खेलते तो मैं नहीं बताऊंगा। जो की की ऑब्जर्वेशन है ना कुछ प्लेयर का, वो है गाइस एलेक्स हेल्स, कमाल के खेलते हैं गाइस। दूसरा फवाद अहमद का एटलीस्ट एक विकेट है ऑलमोस्ट, ठीक है। एलेक्स हेल्स, फवाद अहमद, ये हेड टू हेड में अगर आप समराइज कर लेते हो, एंड खवाजा ठीक ठाक, नॉट अ बहुत खास बट हाँ ठीक ठाक, एंड इंग्लिश के साथ, तो आई थिंक ये कुछ प्लेयर्स होने वाले हैं आपके लिए जो आपको ज़रूर रखना चाहिए, डिपेंड करेगा। बट हाँ, एलेक्स हेल्स मेरे हिसाब से ना बेस्ट कैप्टन ऑप्शन बना देते हैं। Jonathan Cook, Chris Green, Tanveer Sangha, ये ना मैं जीएल का बात कर रहा हूँ, स्मॉल लीग नहीं, ये तीनों को एक साथ रख के ना एक टीम बनाना जहाँ पे एलेक्स हेल्स अब पकड़ लो कैप्टन, एंड खास करके सेकंड इनिंग्स बॉलिंग होता है, एलेक्स हेल्स को कैप्टन बना दिया और वीसी अगर इन तीनों में रोटेट करना, खास करके कुक एंड सांगा में, बिकॉज दोनों लेगी है एंड क्रिस ग्रीन एक राइट आर्म ऑफ स्पिन है, बिकॉज ये फंसा सकते हैं इस मिडिल ऑर्डर में, ठीक है। मैं ट्रबल टू मर्श, हाँ मर्श को भी ट्रबल करेगा ये ट्रायो, बिकॉज आप देखोगे मिडिल ऑर्डर में मर्श खेलेंगे जब तनवीर संघा बॉलिंग करेगा, संघा एक बहुत अच्छे लेग स्पिनर है। फिर जोनाथन कुक है जो विकेट टेकिंग ऑप्शन है, तो मिचेल मार्श को थोड़ा दिक्कत होने वाला है गाइस। बट जो टर्नर है ये स्पिन अच्छे खेलते हैं तो ये भी अच्छे खेल जा सकते हैं। मस्ट ट्राई दिस ट्राई और specially when ball second. Cap choice Hales मेरे हिसाब से एट टू एट में बेस्ट एंड मेरे टीम का कैप्टन रहेंगे। सैम्स को मैं रखूंगा एज अ वीसी और शायद मैं सैम्स कैप्टन, अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग हुआ, आई मीन हिल्स वाला टीम का बैटिंग हुआ, तब मैं शायद हेल्स को कैप्टन रख दूं, वीसी रख दूं डैनियल सैम्स को। अगर सेकंड इनिंग्स बैटिंग हुआ हेल्स वाला टीम का, तब मैं शायद हेल्स को वीसी रख दूं, डैनियल सैम्स को कैप रख दूं, बिकॉज ये डेथ करेंगे तो दो विकेट शायद ले जाएगा। जोनाथन कुक लेगी, बहुत अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन है गाइस, याद रखो। खास करके अगर हुआ Hales first innings batting, second innings में बॉलिंग कर रहे हैं तो जे कुक को वीसी रख देना। Callum Ferguson specially when bat first, ये कैलम फार्गूसन का ना चेजिंग में रिकॉर्ड खास है नहीं गाइस, बट इस साल एक फिफ्टी फोर मारा था, बट इनका ओवरऑल अगर रिकॉर्ड देखोगे ये बैटिंग फैट्स फर्स्ट बैटर बेटर खेलते हैं guys. J Inglis hit and miss है, बट एक आधा टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो, ठीक है, बिकॉज इनका भी हेड टू हेड रिकॉर्ड ठीक ठाक है। तो मैं चलता हूँ गाइस DREAM11 TEAM में। वीडियो पसंद आए तो जल्दी से लाइक कर देना एंड गाइस चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करके जल्दी से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना, बट यूट्यूब चैनल बहुत इंपॉर्टेंट है तो सब्सक्राइब कर देना। मेरा फिलहाल टीम, मैंने सोचा कि सैम्स वाला टीम का बॉलिंग है तो मैंने कैप्टन डाल दिया सैम्स को, वीसी रख दिया Alex Hales, Callum Ferguson, Usman Khawaja, इसी में शायद दो विकेट गिरेंगे तो कोई एक उतरेगा, ठीक है फाइन। क्रिस ग्रीन को मैंने ले लिया, जोनाथन कुक को ले लिया, झाई रिचर्डसन मैंने फिलहाल ले लिया। एस्टन टर्नर एक मस्ट पिक हो जाते हैं गाइस, मैंने अपने टीम में जरूर रखूंगा बिकॉज मेरे हिसाब से ना ये थोड़े मिचेल मार्श से एज अ बैट्समैन प्रेफर में प्रेफरेबल है एंड मार्श ज़्यादा बॉलिंग कर नहीं रहा है। Even Ashton Turner guys part time bowling भी करेंगे, याद रखना। कॉलिन मुनरो, जे क्लार्क, मुनरो एक हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है, आप चाहो तो जीएल में हटा सकते हो इनको। जे इंग्लिश को मैंने ले लिया। तो after toss, yes after toss final team आपको टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जल्दी से टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। Yes and yes, Adam Milne अगर खेलता है ना, मैं शायद एक टीम ऐसा बनाऊंगा जहाँ पे यहाँ पे इनका जगह झाई रिचर्डसन की जगह एडम मिल्नी को ले लूँगा मैं। तो कुछ ऐसी टीम्स आएंगे तो आपको final team after toss Telegram पे मिलेगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you guys.